नमस्कार, आप देख रहे हैं Caru News, आपके साथ मैं हूँ श्रुति श्रीवास्तव। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि वह राजद्रोह कानून की समीक्षा के लिए तैयार है। अब सर्वोच्च न्यायालय ने भी केंद्र के इस रुख के बाद कहा है कि जब तक सरकार राजद्रोह कानून के भविष्य पर फैसला नहीं करती तब तक इसे रद्द किया जाएगा और इसके आरोपी भी जमानत याचिका दायर कर सकते हैं। कोर्ट और केंद्र की तरफ से राजद्रोह कानून पर इस तेज तर्रार रवैये को लेकर अब इसके औचित्य पर भी सवाल खड़े होने लगे हैं। दरअसल कोर्ट कई मौकों पर इस कानून की संवैधानिक वैधता पर ही सवाल उठा चुका है, साथ ही इसके गलत इस्तेमाल की बात भी कह चुका है। ऐसे में आपको बता दें कि आखिर राजद्रोह कानून के औचित्य पर सवाल उठ क्यों रहे हैं और आखिर कैसे पिछले 12 साल में राजद्रोह के मामलों में जबरदस्त उछाल आया है, खासकर मोदी सरकार के राज में कैसे यह मामले तेजी से बढ़े हैं, तो चलिए आपको बताते हैं। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि एनसीआरबी ने जब से इससे जुड़ा डेटा प्रकाशित करना शुरू किया है तब से इन आंकड़ों के बीच में कितना फर्क देखने को मिला है, ये भी आपको आज हम समझाएंगे। 12 साल में कितनी बार इस्तेमाल हुआ यह कानून? राजद्रोह कानून पर 2010 से 2021 तक का डेटा रखने वाली वेबसाइट आर्टिकल 14 के मुताबिक इस पूरे दौरे में देश में राजद्रोह के आठ सौ सड़सठ केस दर्ज हुए हैं। वेबसाइट ने जिला court, high court, supreme court, police station, NCRB report और अन्य माध्यमों के जरिए बताया है कि इन केसों में 13,306 लोगों को आरोपी बनाया गया। हालांकि जितने भी लोगों पर केस दर्ज हुआ था डेटाबेस में उनमें सिर्फ 3,000 लोगों का ही पहचान हो पाया है। 11 साल में ये हाल तो मोदी सरकार में क्या हुआ होगा। रिपोर्ट के मुताबिक 2014 में मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद से 2021 तक पाँच सौ पंचानवे राजद्रोह के मामले दर्ज हुए, यानी 2010 से दर्ज हुए कुल मामलों में से उनहत्तर फीसदी एनडीए सरकार में ही दर्ज हुए। अगर इन मामलों का कुल औसत निकाला जाए तो जहां 2010 के बाद से यूपीए सरकार में हर साल औसतन अड़सठ केस दर्ज हुए, तो वहीं एनडीए सरकार में हर साल औसतन चौहत्तर दशमलव चार मामले दर्ज हुए हैं। एनसीआरबी से कितना अलग है ये डेटा, ये भी आपको बताते हैं। पहली बार नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी ने राजद्रोह से जुड़े केसों का डेटा 2014 से ही जुटाना शुरू किया था। हालांकि एनसीआरबी के आंकड़ों की माने तो 2014 से 2020 और 2021 के आंकड़े उपलब्ध नहीं हैं फिलहाल के बीच राजद्रोह के 399 मामले ही दर्ज हुए हैं। आर्टिकल 14 ने इस दौरान 2014 से लेकर 2020 के बीच ही राजद्रोह के पाँच सौ सत्तावन मामले दिखाए हैं। आर्टिकल 14 ने अपने रिकॉर्ड्स में यह साफ किया है कि एनसीआरबी का डेटा राजद्रोह के सभी मामलों को पूरी तरह कवर नहीं करता। इसकी वजह यह है कि ऐसे मामले जिनमें कई और धाराओं का इस्तेमाल किया जाता है, एनसीआरबी ऐसे मामलों में सिर्फ उन धाराओं को गिनता है जिनका परिणाम ज्यादा होता है।
इन केसों में कोर्ट के फैसलों का क्या है? राजद्रोह के इन आठ सौ सड़सठ केसों में महज तेरह लोगों को ही दोषी पाया गया, यानी इनमें से जो तेरह हजार आरोपी बनाए गए हैं उनमें से सिर्फ 0.1 फीसदी ही राजद्रोह का दोषी पाया गया है। हालांकि इन मामलों में फंसे लोगों को किस तरह की परेशानी से गुजरना पड़ा, इसका अंदाजा भी लगा पाना शायद मुश्किल हो सकता है कि एक आरोपी को जमानत मिलने तक औसतन 50 दिन जेल में बिताने पड़े। वहीं अगर जमानत के लिए किसी को हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा तो उसे राहत मिलने में औसतन 200 दिन लगे हैं। किन राज्यों में राजद्रोह के सबसे ज्यादा केस थे? तो 2010 से लेकर 2021 तक के डेटा को देखा जाए तो सामने आता है कि राजद्रोह का सबसे ज्यादा इस्तेमाल जिन पांच राज्यों में किया गया उनमें दो में भाजपा के मुख्यमंत्री तो दो में एनडीए की सहयोगी पार्टियों के सीएम रहे हैं। वहीं एक में विपक्षी पार्टी के सीएम थे। जहां बिहार में 2010 के बाद कुल 171 ऐसे केस दर्ज हुए, तो वहीं दूसरे नंबर पर तमिलनाडु रहा। इसके बाद उत्तर प्रदेश, झारखंड और कर्नाटक रहे। आरोपियों के लिहाज से बात करें तो राजद्रोह के मामलों के सबसे ज्यादा 4641 आरोपी झारखंड में बनाए गए हैं। वहीं तमिलनाडु में 3601, बिहार में 1608, उत्तर प्रदेश में 1383 और हरियाणा में 509 राजद्रोह के आरोपी बनाए गए हैं। राजद्रोह के आरोप झेलने वाले सामाजिक कार्यकर्ताओं से लेकर पत्रकार तक जिन लोगों पर राजद्रोह के सबसे ज्यादा केस लगाए गए हैं उनमें सामाजिक कार्यकर्ता और समूह सबसे ज्यादा निशाने पर रहे हैं। कुल चार सौ बानवे आरोपी बनाए गए हैं। वहीं अकादमिक और छात्र वर्ग के खिलाफ राजद्रोह की धारा में उनहत्तर केस दर्ज हुए हैं और 144 आरोपी बनाए गए हैं। राजनीतिक कार्यकर्ताओं पर छाछठ केस दर्ज हुए हैं और 117 आरोपी बनाए गए हैं। दूसरी तरफ आम कर्मचारी और व्यापारियों के खिलाफ 30 मामले दर्ज हुए हैं, जबकि 55 आरोपी बनाए गए हैं। पत्रकारों के खिलाफ 21 केस बनाए गए हैं और 40 आरोपियों पर कार्रवाई की गई है। ये है राजद्रोह का मामला। तो राजद्रोह पर क्यों इतनी सियासत छिड़ी हुई है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का स्टैंड क्या है, ये मैंने आपको समझाया। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लिखिए।